Hello friends, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Disney plus Hotstar application open क्यों नहीं होता है, उसका प्रॉब्लम क्या है, वो सारी जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, bell ican को जरूर से प्रेस कर ले, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर Disney plus Hotstar application को आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे Disney plus Hotstar application को ओपन किया और ओपन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये लोडिंग वाला जो प्रॉब्लम आ रहा है, ये दोस्तों आपको काफ़ी सारे लोगों को जो ये प्रॉब्लम आती है लेकिन इसका सॉल्व नहीं कर पाते हैं। तो इस एप्लीकेशन को आप अनइंस्टॉल कर देते हैं लेकिन उसके बाद भी ये वाला प्रॉब्लम आ जाता है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व करना है वो आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन से पूरा बैक हो जाना है और बैक होने के बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल का जो बेसिकली जो सेटिंग होता है उसको आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं मोबाइल का जो सेटिंग है उसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऐप सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। ऐप सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे काफ़ी सारी सेटिंग मिल जाती है, जिसके अंदर दोस्तों आपको यहाँ पे मैनेज एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ओके, यहाँ पे दोस्तों अगर आपको यहाँ पे हॉटस्टार एप्लीकेशन को यहाँ पे सेलेक्ट करना है तो सेलेक्ट करने के लिए दोस्तों आप यहाँ पे ऊपर की ऊपर की साइड में आपको सर्च बार मिल जाएगा। आप यहाँ पे सर्च बार में हॉटस्टार टाइप करोगे तो यहाँ पे हॉटस्टार एप्लीकेशन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, या फिर आप ऐसे भी स्क्रॉल करके भी आप यहाँ पे हॉटस्टार एप्लीकेशन को भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों मैं स्क्रॉल करके ही आपको यहाँ पे सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे थोड़ा और स्क्रॉल करोगे तो दोस्तों आपको नीचे की साइड में हॉटस्टार एप्लीकेशन मिल जाएगा, ठीक है, ये वाला। तो दोस्तों ये वाला जैसे हॉटस्टार एप्लीकेशन मिल जाता है उसके ऊपर आप जैसे क्लिक करोगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे ऐप इन्फॉर्मेशन का एक सेटिंग आ जाएगा। उसमें दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे की साइड में जो आपको दिख रहा है क्लियर डाटा, तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्लियर डाटा के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ऑल क्लियर डाटा के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डिलीट ऑल डाटा आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं तो दोस्तों आपका ये एप्लीकेशन जो हंड्रेड परसेंट वर्क करने लग जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको काफ़ी सारे लोगों को ये प्रॉब्लम भी आती है कि क्लियर डाटा करने के बावजूद भी हॉटस्टार एप्लीकेशन जो वर्क नहीं करता है। तो दोस्तों उसके लिए भी मैंने एक चीज़ आपको बताई है, जैसे कि आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अदर परमिशन का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चेंज वाईफाई कनेक्ट ये वाला दिख रहा है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और इसको यहाँ पे ऑलवेज अलाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। और आपको यहाँ पे होम पेज शॉर्टकट का ये ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पे क्लिक करके इसको भी आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। ओके, उसके बाद दोस्तों आपको एक सेटिंग और करनी पड़ेगी, जिसको आपको यहाँ पे डाटा यूज़र आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने जो डाटा क्लियर किया था उसकी वजह से ये सारा डाटा जो है बंद हो गया है। अभी दोस्तों आपको इनको सारों को यहाँ पे ऑन कर देना है कुछ इस तरह से, ठीक है। ऑन करने के बाद दोस्तों आपको इसको बैक करना है और बैक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कंप्लीट बैक हो जाना है। और बैक होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो मोबाइल का जो राइट वाला जो बटन होता है उसको यहाँ पे प्रेस करना है और आपको यहाँ पे इसको ऐसे क्लियर कर देना है, ठीक है।
क्लियर करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चले जाना है डिज्नी प्लस हॉटस्टार एप्लीकेशन को आपको फिर से री ओपन करना है। तो यहाँ पे मैं री ओपन कर लेता हूँ। री ओपन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा डिज्नी प्लस हॉटस्टार एप्लीकेशन जो वर्क करने लग गया है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे चला के दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे हमारा एप्लीकेशन जो लोडिंग हो रहा है तो हम यहाँ पे कुछ सेकंड के लिए वेट कर लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे लैंग्वेज के लिए बोला जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे जो भी लैंग्वेज सेलेक्ट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट किया और कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका ये एप्लीकेशन जो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा और आप यहाँ पे देख सकते हो ये अपडेट के लिए बोल रहा है, तो आप इसको अपडेट भी कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर पे जाकर। यहाँ पे मैं अपडेट नहीं करने वाला हूँ और आप यहाँ पे देख सकते हो ये वाला एप्लीकेशन जो वर्क करने लग गया है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे पूरी तरह से तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो डिज्नी प्लस हॉटस्टार एप्लीकेशन जो वर्क करने लग गया है। तो दोस्तों अभी इस तरह से Disney plus Hotstar open नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप कुछ इस तरह से ये वाला मेथड अप्लाई कीजिएगा तो आपका हंड्रेड परसेंट जो Disney plus Hotstar application work करने लग जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ में। जब तक के लिए बाय बाय।